इस मेडिसिन का उपयोग जैसे कि पेशाब में जलन होना, पेशाब रुक रुक के आना, पेशाब में किसी प्रकार की इन्फेक्शन होना, uti में अगर किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाए, पेशाब पीला आना या यूरिन से संबंधित अगर किसी भी प्रकार की समस्या रहता है तब डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन दिया जाता है। और इस मेडिसिन का उपयोग मरीज को क्या दिक्कत, क्या समस्या रहती है या फिर मरीज को क्या तकलीफ रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा ये किन किन रोगों में यानी मरीज को किस प्रकार की दिक्कत, किस प्रकार के रोग में ये मेडिसिन और दिया जाता है, इस मेडिसिन का डोज क्या होता है, इस मेडिसिन का साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, ये मेडिसिन लिया कैसे जाता है, एक दिन में इसे कितनी गोली डॉक्टर के द्वारा लेने के लिए बताया जाता है, इस मेडिसिन का क्या साइड इफ़ेक्ट होता है, किसको ये मेडिसिन लेना चाहिए, किसको नहीं लेना चाहिए, इसके बारे में आज हम आपको पूरा डिटेल से हिंदी में जानकारी देंगे। जैसे कि अगर किसी के uti यानी मूत्र मार्ग में किसी भी प्रकार का संक्रमण रहता है या फिर मूत्र मार्ग में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन रहता है तो उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन दिया जाता है। जैसे कि पेशाब रुक रुक के आना, पेशाब करते टाइम जलन होना या यूरिन में किसी प्रकार का इन्फेक्शन होना या फिर जैसे कि यूरिन में काफ़ी ज़्यादा दुर्गंध की समस्या आना या हमें एक प्रकार से क्या कह सकते हैं, अगर आप टॉयलेट के लिए जाते हैं तो उस समय जो आपका यूरिन दिखाई देता है यानी पीला यूरिन आता है तो इस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन दिया जाता है।
वो पीला
और भी बहुत सारी दिक्कत, बहुत सारी समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा मेडिसिन दिया जाता है। जैसे जैसे कि अगर कोई टॉयलेट के लिए जाता है तो उस समय उसे काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या करना पड़ता है।
की
जैसे कि अगर वो पेशाब करने के लिए जाता है तो पेशाब करते टाइम उसे काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या होता है। और जैसे कि कई बार क्या होता है कि उसे पता भी नहीं चलता है और जो उसका यूरिन है वो अपने आप हो जाता है। तो इन सारी समस्याओं को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है, मरीज को खाने के लिए बताया जाता है। ये मेडिसिन काफ़ी अच्छा मेडिसिन होता है, इन सारी समस्याओं को जड़ से ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि अगर पेशाब नली में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया है यानी अगर uti से संबंधित अगर किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या रहती है तब डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन खाने के लिए मरीज को दिया जाता है, यानी खाने के लिए जो डॉक्टर होते हैं वो प्रेस्क्राइब करते हैं।
है।
और जैसे कि मूत्र मार्ग की मांसपेशियों में किसी भी प्रकार की ऐंठन रहती है, जलन रहती है, तो इन सारी समस्याओं को ये जड़ से ठीक करने का काम करता है। चलिए अब हम आपको बताते हैं इस मेडिसिन में क्या साल्ट यानी क्या कंपोजिशन होता है। flavoxate और ofloxacin ये दो कॉम्बिनेशन इस मेडिसिन में होता है। और जैसे कि अगर शरीर में कहीं पर अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन की समस्या हो तब भी डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन दिया जाता है। जैसे कि ये मेडिसिन में ofloxacin होता है जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन की समस्या रहता है तो उसे जड़ से ठीक करने का काम करता है। ये मेडिसिन काफ़ी अच्छा मेडिसिन होता है। इस मेडिसिन का मुख्य उपयोग यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन की समस्या में डॉक्टर के द्वारा सबसे ज़्यादा किया जाता है। जैसे कि पेशाब करते टाइम आपने देखा होगा, जब अगर ये समस्या रहती है यूरिन में किसी प्रकार की समस्या, तो अगर वो पेशाब करने के लिए जाता है तो उसके पेशाब करते टाइम उसमें ब्लड भी देखने को मिलता है।
यानी
अगर जो मरीज है अगर वो पेशाब करने के लिए जाता है तो उसके पेशाब के साथ में उसके ब्लड भी आता है, यानी पेशाब के साथ में अगर उसे ब्लड भी आता है तो ये सारी समस्याओं को ये ठीक करता है। जैसे कि अगर किडनी में किसी प्रकार की समस्या रहता है तब भी डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन दिया जाता है, या फिर ब्लैडर में किसी प्रकार की समस्या रहता है तब भी डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन दिया जाता है, या फिर यूरेथ्रा में किसी प्रकार का इन्फेक्शन रहता है, यानी यूरिनरी ट्रैक्ट संबंधित से अगर किसी भी प्रकार की कोई समस्या रहता है तब डॉक्टर के द्वारा इन सारी समस्याओं को ठीक करने के लिए ये दवा मरीज को खाने के लिए डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। चलिए अब हम आपको इसके सिम्टम्स बताते हैं। जैसे कि जो इसका सिम्टम्स होता है, लोअर एब्डोमिनल में पेन की समस्या होगा और उस व्यक्ति को यानी उस मरीज के ब्लेडर में भी दर्द की समस्या रहेगा और मरीज को पेल्विस में भी पेन की समस्या रहेगा। और जैसे कि सेक्सुअल इंटरकोर्स के टाइम पे पेन यानी दर्द की समस्या रहेगी, या फिर वो पेशाब करने के लिए जाएगा तो उस समय भी उसे दर्द की समस्या रहेगी। तो ये हमने आपको जो बताया है ये सारे सिम्टम्स होता है। और जैसे कि अगर किसी के मूत्र मार्ग में यानी किसी प्रकार का संक्रमण रहता है तो उसे काफ़ी ज़्यादा थका थका सा महसूस करेगा, वो बहुत ज़्यादा उसके शरीर में सुस्ती रहेगा, कोई काम करने का दिल नहीं करेगा। तो ये सब लक्षण इसके होते हैं। और महिलाओं में देखा गया कि उनके वेजाइना में एडिटेशन की समस्या होने लगता है और कई बार फीवर यानी बुखार की भी समस्या हो जाता है। तो ये सब लक्षण हम आपको बता रहे हैं। और जैसे कि पेशाब करते टाइम क्रैम्प्स की समस्या यानी वहाँ पर जलन की समस्या रहना, भबक के जैसा महसूस होना, दुर्गंध आना, तो ये सारी जो हमने आपको सिम्टम्स बताए हैं। अगर किसी के यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन रहता है यानी अगर उसके मूत्र मार्ग में किसी प्रकार की समस्या रहता है तो उसे ये सारा सिम्टम्स देखने को मिलता है। और इस मेडिसिन का उपयोग प्रोस्टेटाइटिस की समस्या को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है, यानी मरीज को खाने के लिए बताया जाता है। इस समस्या में क्या होता है, जो प्रोस्टेट में काफ़ी ज़्यादा इन्फेक्शन की समस्या हो जाता है और इन्फ्लामेशन की समस्या हो जाता है, तो इन सारी समस्याओं को ये मेडिसिन ठीक करने का काम करता है।
है।
और जैसे कि जो पेल्विस का एरिया रहेगा वहाँ भी बहुत ज़्यादा दर्द की समस्या रहेगी।
और है।
तो हमने आपको ये सारी जो बताया है इन सारी समस्याओं को ये मेडिसिन ठीक करने का काम करता है। और भी बहुत सारी दिक्कत, बहुत सारी समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है। और जैसे कि हमने आपको पहले ही बता दिया है, जब वो पेशाब करने के लिए जाएगा तो पेशाब करते टाइम उसे जलन की समस्या रहेगी, खुजली होएगी, वहाँ ईचिंग की समस्या आएगी, पेशाब रुक रुक के आएगा, पेशाब करते टाइम बहुत ज़्यादा दुर्गंध की समस्या देखने को मिलेगी। और वो पेशाब जो जब वो कर यानी जब वो पेशाब करने के लिए जाएगा, टॉयलेट करने के लिए जाएगा तो पेशाब बूंद बूंद कर में हो के निकलेगा, यानी जो उसकी पेशाब करने की वो है वो बूंद बूंद करने बूंद बूंद में निकलेगा, यानी पेशाब होएगा। तो इन सारी समस्याओं को डॉक्टर के द्वारा ठीक करने के लिए ये मेडिसिन प्रेस्क्राइब किया जाता है, यानी ये मेडिसिन मरीज को खाने के लिए बताया जाता है। जैसे कि अगर किसी के किडनी में यानी किडनी में अगर किसी प्रकार का कोई स्टोन है, यानी अगर उसके पथरी की समस्या है किडनी में, तो उसके वजह से अगर वो पेशाब करने के लिए जाता है तो उस समय काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या रहती है, जलन की समस्या रहती है, तो इन सारी समस्याओं को ये मेडिसिन ठीक करने का काम करता है। इस दवा का जो मुख्य उपयोग होता है यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रिस्क्राइब किया जाता है, जो हमने आपको पूरा डिटेल से बता दिया है। चलिए अब हम आपको बताते हैं इस मेडिसिन का डोज क्या होता है, ये मेडिसिन डॉक्टर के द्वारा किस प्रकार से निर्धारित करके लेने के लिए यानी मरीज को खाने के लिए बताया जाता है। जैसे कि जो दवा का डोज होता है ये डॉक्टर के द्वारा मरीज की दिक्कत और उसकी समस्या और उसके एज और उसके बॉडी वेट के अनुसार इस दवा का जो डोज होता डोज होता है, डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस और मरीज की दिक्कत परेशानी को देखते हुए इस दवा का डोज निर्धारित करके खाने के लिए बताते हैं।
डॉक्टर।
बट जो एडल्ट में इस दवा का डोज होता है, जैसे कि अगर दिक्कत और समस्या ज़्यादा रहता है तब डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन दिन में दो बार भी खाने के लिए बताया जाता है, नहीं तो डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन दिन में एक बार खाने के लिए डॉक्टर के द्वारा बताया जाता है। ये मेडिसिन काफ़ी अच्छा मेडिसिन होता है। यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन की समस्या में ये काफ़ी अच्छा काम करता है। इन सारी समस्याओं को जो हमने आपको बताया है ये जड़ से ठीक करने का काम uti संबंधित यानी यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन से संबंधित अगर मरीज को कोई भी दिक्कत कोई भी समस्या रहता है तो इन सारी समस्याओं को ये मेडिसिन जड़ से ठीक करता है। ये मेडिसिन uti की समस्या में डॉक्टर के द्वारा मुख्य रूप से काफ़ी ज़्यादा प्रेस्क्राइब किया जाता है।
चलिए।
चलिए अब हम आपको बताते हैं इस मेडिसिन का क्या क्या साइड इफेक्ट होता है या फिर क्या क्या साइड इफेक्ट देखा गया है। जैसे कि नोजिया की समस्या हो सकता है, वोमिटिंग की समस्या हो सकता है, स्किन पर रैशेस की समस्या हो सकता है, खुजली की समस्या हो सकता है, आपको दस्त की समस्या हो सकता है, आपको गैस या कॉन्स्टिपेशन की समस्या हो सकता है, और जैसे कि आपको अजीब अजीब सा एडिटेशन सा महसूस हो सकता है। अगर ये सब साइड इफ़ेक्ट आपको दिखे तो तुरंत अपने डॉक्टर से आप संपर्क करें और ये मेडिसिन तुरंत बंद कर दें। इसके अलावा यदि आपको और कोई दिक्कत और कोई समस्या है तो एक बार अपने डॉक्टर या pharmacist के पास आप जाएं, आप अपनी दिक्कत परेशानी बताएं, उसके बाद में कोई भी दवा लें। कभी भी आप कोई भी दवा कोई भी मेडिसिन खुद से उपयोग ना करें। अगर आपको दिक्कत या फिर समस्या है तो एक बार अपने डॉक्टर या pharmacist के पास जाएं, आप अपनी दिक्कत परेशानी बताएं, उसके बाद में कोई भी दवा लें।